आजवाज ने दुनिय समाचार में आपका स्वाज़ट है पेश ने आज़ rules की तहों खबर है भारत में किया अगनी एक परमानों निसाइल का प्रिक्षान प्रेट चार से इसका प्रेविक प्रेशन किया जो मिसाइल 700 किलिमेटर दूर इसे लक्ष को निशाना बना सकती है फतह से सतह पर मार करने वाली है एक जर्णी मिसाइल ठोस परणोंते पहु से चलती है एक रक्षादिकारी के अनुसार इस अत्याधनिक मिसाइल ने 700 किलिमेटर की दूरी 9 मिनिट 36 सेकंड में पूरी की कुल 12 टन बजन की 50 मिटर लंबी है अगनी मिसाइल एक टन से अधिक का भार ले जा सकती है जब कि भार घटा कर इसकी मारक शमता बढ़ाई जा सकती है नफरत और फैला रहे हैं ट्रम्प हिलरी क्लिंटर ने कहा अमेरिकी रास्पती पर्ट के थे लिए डमोक्रेटिक पर्टी की उमीदबारी की दाभेदार हिलरी क्लिंटर ने विवाधित रियल स्टेट कारुवारी डोनल्ड ट्रumpp पननाफरत और डर फैलाने का आरोप लगाते हो दावार किया कि ट्रम्प को वाइट हाउस में आने से रोकने के लिए विदेशी नेता उनका समर्थन कर रहे हैं प्राइडर को प्राइमरी से पहले हलेरी ने कहा कि मुझे लगता है कि अमेरिकी लोगों को सोचना चाहिए यह साफ है कि ट्रम्प बहुत उल्मादी तरीके से अभ्यान चला रहे हैं और अमेरिकी लोगों के सर्मूहों को एक दूफरे के खिलाप कर रहे हैं इसकूल नहीं ले पाएंगे छातरों से अधिक फीस इसनुटी इरानी ने कहा लोग सबाएं में बूरा नरसाया गोडा कि पूरेक प्रश्णों के उतर हैं मानवाना संफर्दन विकास मंतरी इसनुटी इरानी ने कहा कि सक्षन एक संस्थां में छातरों से अधिक फीस वसूल ने और इससे जुड़े मुद्धों से निवटने के तंतर को विवस्तिक किया गया है सब इत्व पोशन सिक्षन संस्थां द्वारा मनवाना शुल को वसूल किये जाने के मुद्धे पर AICTE विचार करती है उन्होंने कहा कि सरकार अगले सतर से एक नया वरी है दमुक्त ओनलाइन कोर्स आधारित पोर्टल स्वयम शुरू कर रही है यह कारिकर मुबाइल फोन आधारित होगा जिसके तहट 500 पाठिकर मोहिया कराए जाएंगे इस कारिकर में के तहट दिये जाने वाले परमान पत्रों और डिप्लोमा को संबंधित सिक्ष्ण संफ्ताओं द्वारा मानिता दी जाएगी गुलाम नभी आजाद ने कहा इफ्लामिक इस्टेट से नहीं किया रसेस की तुलना गुलाम नभी आजाद ने संब मार्ग भाजपा के इस आरुक को फिरे से गलग बताया कि उन्होंने जमीय तुले माई हिंद के टारिकर में दी अपने भाशण में राफ्ली स्वाहिम से बख संख की तुलना खतरना कातंग वादी संख्ठन इस्टेट से की थी बाजपा के मुक्तार अबाफ नकभी दौरा राजपा में यह मामला उठाये जाने पर आजाद ने कहा कि उन्होंने इस तरह की तुलना नहीं की है वे अपने भाशण के अंच परकर सुना रहे हैं और यदि इसमें कुछ गल्म पाया जाता है तो उनके खिलाप विशेशादीकार हनिन का मामला लाया जा सकता है इस्लामिक स्टेट के हमले में 22 एरागी सेनिकों की मौत इराग के रमादी शेहर के पाफ इस्लामिक स्टेट के हमले में इराग के बाई सेनिक मारे गया जथा साथ से अधिक लापता हैं यह जानकारी सेनिकों के सूत्रों ने दी है इस्लामिक स्टेट में यह हमला रभी वार राग एरागी सेनिकों की बेरिकों पर किया हमले में 16 सनिक घायल हो गए ये थे तक के मुखी से माचार हो ज़्यादा जनकारी के लिए लॉग इन कीजिए हमारी वेट साइट www.vipdunia.com नमस्कार